स्टूडेंट्स, आज हम BA part third sociology paper first social thinkers के अंतर्गत topic Emile Durkheim social solidarity अर्थात इमाइल दुर्खिम का सामाजिक एकरूपता या सामाजिक एकता का के सिद्धांत के बारे में क्या उन्होंने कहा, इस बारे में चार महत्वपूर्ण बिंदु है या मेन पॉइंट्स है जिसपे जैसे इंट्रोडक्शन परिचय, सेकंड लॉ एंड सॉलिडरिटी कानून और एकता, तीसरा रिप्रेसिव लॉ और चौथा है रेस्टिट्यूटिव लॉ। रिप्रेसिव लॉ का मतलब हुआ दमनकारी कानून और रेस्टिट्यूटिव लॉ का मतलब हुआ प्रतिकारी कानून। इनके बारे में चर्चा करेंगे। सामाजिक एकरूपता या एकता की अवधारणा कंसेप्ट दुर्खिम का महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट में से एक है। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक division of labour in society जिस पे उन्होंने पीएचडी किया, में दो प्रकार की सामाजिक एकरूप एकता या एकरूपता का, सोशल सॉलिडरिटी का उल्लेख किया, जिसमें पहला है मैकेनिकल सॉलिडरिटी अर्थात यांत्रिक एकता और दूसरा है ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी सावयवी एकता। इन दोनों प्रकार की एकताओं को जन्म देने के लिए आप श्रम विभाजन के प्रकार्यों को उत्तरदायी मानते हैं। दुर्खिम का विचार है कि श्रम विभाजन का प्रकार्य समाज के अस्तित्व से संबंधित किसी नैतिकता की पूर्ति करता है। जब समाज के सदस्यों की संख्या और उनके पारिवारिक संबंधों में वृद्धि होती है तो समाज में श्रम विभाजन में वृद्धि होती है। नए नए व्यवसायिक एवं सामाजिक समूह जन्म लेते हैं। इन विभिन्न समूहों के बीच एकता उत्पन्न करना समाज के अस्तित्व के लिए जरूरी है। एकता के अभाव में समाज में व्यवस्था और संतुलन कायम नहीं हो सकता, समाज व्यवस्थित नहीं हो सकता, समाज में असंतुलन हो जाएगा। अतः विभिन्न समूहों के बीच एकता की आवश्यकता एवं नैतिक आवश्यकता है और श्रम विभाजन का कार्य इसी नैतिक आवश्यकता की पूर्ति करता है। जब समाज में परिवर्तन होता है, जीवन की दशाएँ एवं आवश्यकताएँ बदलती है, तो नवीन समूह का निर्माण होना भी एक सामाजिक आवश्यकता है और उनकी एकता भी समाज के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है। और दुर्खिम के अनुसार ये दोनों ही कार्य श्रम विभाजन अर्थात डिवीजन ऑफ लेबर के द्वारा पूरी की जाती है।
श्रम विभाजन एकता कैसे पैदा उत्पन्न करता है, इसे स्पष्ट करने के लिए दुर्खिम ने कई उदाहरण दिए हैं। हम केवल उन लोगों से ही मित्रता नहीं करते जो हमारे से समानता रखते हैं, उनसे भी रखते हैं जो हमारे से भिन्नता रखते हैं, क्योंकि जिस बात की कमी का अनुभव करते हैं उनकी पूर्ति हम अपने मित्र में ढूंढते हैं। दुर्खिम कहते हैं, हमारे अंदर चाहे जितने गुण हों, फिर भी हमें कोई न कोई अब अवगुण हो सकता है या कमी हो सकती है, अभाव हो सकता है, और हमें से सर्वोत्तम भी अपनी कमी को महसूस करते हैं। यही कारण है कि हम अपने मित्रों में उन गुणों को खोज की खोज करते हैं जो हम में नहीं होते, क्योंकि उनके साथ रहने में हम कुछ अंशों में उनकी प्रकृति में भागीदार बन जाते हैं। इन्होंने ये बात का उल्लेख दुर्खिम ने the division of labour in society में पुस्तक में पेज नंबर 57 58 में उल्लेख किया है। इस प्रकार समानता और भिन्नता दोनों ही आकर्षण का कारण हो सकते हैं। दुर्खिम ने वैवाहिक एकता एवं स्त्री पुरुष की एक एकता को भी श्रम विभाजन के द्वारा समझाने का प्रयास किया है। इनकी एक, एकरूपता का कारण उनकी भावात्मक एवं वैचारिक समानता ही नहीं, वरन उनमें पाई जाने वाली भिन्नता भी है। दुर्खिम का विचार है कि लैंगिक श्रम विभाजन ही स्त्री पुरुष की एकता का प्रमुख स्रोत है। इन दोनों के कार्य क्षेत्र अलग अलग हैं। स्त्रियों का कार्य रागात्मक क्षेत्र में से, पुरुषों का बौद्धिक क्षेत्र से है। श्रम विभाजन इन दोनों को परस्पर जोड़ता है और एकता उत्पन्न करता है। दुर्खिम का ये विचार है कि श्रम विभाजन का कार्य केवल यही नहीं है कि समाज के कार्य होते रहें या उनकी कुशलता और परिणाम में वृद्धि हो, परंतु उनका कार्य तो समाज में एकता उत्पन्न करना है। श्रम विभाजन का मुख्य कार्य है कि समाज के सभी कार्य हो, समाज में संतुलन हो, समाज में व्यवस्था बनी रहे और समाज में एकता या सॉलिडरिटी की स्थिति हो। उन्होंने कहा कि समाज में एकता कानून के माध्यम से होती है, तो कानून एवं एकरूपता, लॉ एंड सॉलिडरिटी, श्रम विभाजन का एक प्रमुख कार्य समाज में एकरूपता उत्पन्न करना है। और एकरूपता एक नैतिक तथ्य है जिसका अवलोकन एवं परीक्षण प्रत्येक तरीकों से किया जा सकता है। दुर्खिम का विचार है कि वैधानिक कानून के अध्ययन के आधार पर हम किसी समाज की एकरूपता की माप को समझ सकते हैं। वैधानिक कानून समूह के सदस्यों के पारस्परिक संबंधों को प्रकट करते हैं। सदस्यों में जितने घनिष्ठ संबंध होंगे, समूह में उतने ही अधिक एकरूपता होगी। समाज की कानूनी व्यवस्था होती है, सामाजिक एकरूपता भी उतनी प्रकार की होती है। दुर्खिम ने कानून का वर, वर्गीकरण कर प्रत्येक प्रकार के कानून से संबंधित सामाजिक एकरूपता के प्रकार का भी उल्लेख किया है।
उन्होंने दो प्रकार के कानून का उल्लेख किया है, जैसे हमने बताया कि पहला रिप्रेसिव लॉ अर्थात दमनकारी कानून और दूसरा रेस्टिट्यूटिव लॉ अर्थात प्रतिकारी कानून। तो दमनकारी कानून क्या होता है? दमनकारी कानून सार्वजनिक कानून होते हैं जो व्यक्ति एवं राज्य के संबंधों का नियमन करते हैं। इसमें व्यक्ति के बजाय सामूहिक हितों को अधिक महत्व दिया जाता है। और दमनकारी कानून भी दो प्रकार के होते हैं। पहला पेनल लॉ, दंडकारी कानून, जिसका संबंध कष्ट देने, हानि पहुँचाने, हत्या करने एवं स्वतंत्रता का हनन करने से है। दूसरा व्याप्त कानून, डिफ्यूज लॉ, जो संपूर्ण समूह में नैतिकता के आधार पर व्याप्त होते हैं। दूसरा लॉ जो के बारे में कहा वो है रेस्टिट्यूटिव लॉ अर्थात प्रतिकारी कानून। इन कानूनों का उद्देश्य व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों में उत्पन्न असंतुलन में सामान्य स्थिति पैदा करना। इसके अंतर्गत से दीवानी कानून, व्यवसायिक कानून, संवैधानिक कानून एवं प्रशासनिक कानून आते हैं, जो सामान्य अवस्था को वापस पुनः जो समाज में जब अव्यवस्था होती जाती है तो इस प्रतिकारी कानून के माध्यम से वापस उसको समाज को सामान्य अवस्था में या नॉर्मल पोजीशन में लाने के लिए किया जाता है। उपयुक्त दोनों प्रकार के कानून दो भिन्न प्रकार की सामाजिक एकता, दो भिन्न प्रकार की जीवन शैली का के परिणाम एवं परिणाम है। दमनकारी कानून व्यक्ति में व्याप्त समानता का प्रतीक है, जिसके द्वारा जिस प्रकार की एकता उत्पन्न होती है उसे दुर्खीम यांत्रिक एकरूपता या मैकेनिकल सॉलिडेरिटी कहते हैं। और प्रतिकारी कानून का जिस प्रकार से एकता उत्पन्न होती है उसे दुर्खीम प्रतिकारी कानून का संबंध विभिन्नताओं एवं श्रम विभाजन से है और वह जिस प्रकार की एकरूपता को प्रकट करते हैं दुर्खीम ने उसको कहा है ऑर्गेनिक सॉलिडिटी अर्थात सावयवी एकता। अगले वीडियो में हम इसके बारे में जो यांत्रिक एकता है या मैकेनिकल सॉलिडिटी है या दूसरा जो उन्होंने कहा ऑर्गेनिक सॉलिडिटी है, सावयवी एकता है, उसकी वो क्या है और उसके फीचर्स क्या है उसका अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।